इस वीडियो में पढ़ेंगे आज हम antonyms फर्स्ट चैप्टर के। ये जो सेमेस्टर है तुम्हारा स्टूडेंट्स, इसमें सिर्फ फाइव चैप्टर हैं और उन चैप्टर की जो एक्सरसाइज है उनको भी हमें कम्प्लीटली थोरोली कर लेना चाहिए, क्योंकि इसमें हम रिस्क नहीं ले सकते। एक तो सिलेबस इतना कम है, ऊपर से उसको थोरोली पढ़ते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, नॉलेज भी बढ़ती है और मार्क्स भी अच्छे आते हैं। तो इसी विचार के साथ पढ़ लेते हैं। फर्स्ट जो वर्ड है वो है क्राफ्टी। क्राफ्टी मीन्स होता है चालाक, कनिंग। चालाक और कनिंग या फिर क्राफ्टी का जो अपोजिट होता है वो होता है फुलिश, जिसका मतलब क्या होता है? मूर्ख। फुलिश मूर्ख, और इसका अपोजिट क्या है? क्राफ्टी। antonyms का मतलब मैं तुम्हें बता दूं, antonyms का मतलब होता है विपरीत अर्थ वाले शब्द। विपरीत अर्थ वाले शब्द आपको पहले से पता भी होगा। सेकंड और इम्पोर्टेंट वर्ड है राइवल। राइवल का मतलब होता है प्रतिद्वंदी, और प्रतिद्वंदी से भी और आसान भाषा में हम समझें तो वो सामने वाला जिससे हमारा मुकाबला होता है, प्रतिद्वंदी। और इसका जो एंटोनिम होगा वो है एसोसिएट। एसोसिएट होता है मदद करने वाला, एसोसिएट मदद करने वाला। लेकिन राइवल क्या होता है? जिससे हमारा मुकाबला होगा, प्रतिद्वंदी जो होगा उसको हम कहते हैं राइवल। एसोसिएट जो हम एसोसिएट होता है सहयोगी, एक वर्ड मिल गया इसका हिंदी में अच्छा। एसोसिएट क्या होता है? सहयोगी। और राइवल क्या होता है? प्रतिद्वंदी या फिर जिससे हमारा मुकाबला हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, आपने एक वर्ड सुना होगा मेजर। मेजर का मतलब होता है मापना। मेजर वर्ड सबने सुन रखा होगा और ये पूरा वर्ड है इमेजरेबल। सबसे पहले तो हम इसको यहाँ तक पढ़ के देखें, इम हटा दो, मिजरेबल बनता है। मिजरेबल का मतलब जिसको मापा जा सके, और जिसके भी सामने इम लग जाता है वो अपोजिट हो जाता है। इमेजरेबल का मतलब जिसको मापा ना जा सके, इमेजरेबल। और इसका अपोजिट होगा लिमिटेड, यानी सीमित, सीमित जिसको मापा जा सके। नेक्स्ट है चैरिटी। चैरिटी का मतलब दान, दया, और इसका अपोजिट है अनकाइंडनेस। अनकाइंडनेस जो क्रूर हो, जिसमें दया बिल्कुल भी ना हो। एक वर्ड होता है काइंड, उससे ही बना हुआ है ये वर्ड भी, अनकाइंडनेस। कन्फ्यूज़न, अव्यवस्था, इधर उधर इधर उधर चीज़ें बिखरी हुई होना। ऑर्डर का मतलब होता है व्यवस्थित, क्रम में होना सारी चीज़ें। नेक्स्ट है ऑफेंड। ऑफेंड मतलब होता है नाराज़ होना, प्लीज खुश होना। डिसअपियर्ड अदृश्य, दिखाई ना देना। अपीयर्ड दृश्य होना, दिखाई देना। हमने प्रेफिक्स पढ़े थे, पहले कुछ, पहले वाली कुछ वीडियोस में पढ़े थे, उसमें तुमने देखा होगा यहाँ पे यही वर्ड है और इसके सामने प्रेफिक्स लगा हुआ है, वो भी कौन सा? डिस। डिस जहाँ पे भी आ जाता है उसका अपोजिट हो जाता है अपीयर्ड, डिसअपीयर्ड। अपीयर्ड होता है दृश्य और डिसअपीयर्ड हो जाएगा अदृश्य। बहुत अच्छा वर्ड है। ऑप्युलेंस, ऑप्युलेंस होता है समृद्धि, ऑप्युलेंस समृद्धि, और इसका अपोजिट क्या होगा? पावर्टी। पावर्टी मीन्स क्या होती है? गरीबी। पावर्टी मीन्स गरीबी। अरेस्ट, पकड़ना। अरेस्ट मीन्स क्या होता है? पकड़ना। रिलीज, छोड़ना। अरेस्ट पकड़ना, रिलीज छोड़ना। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट वर्चुअस। वर्चुअस होता है गुणी, जिसमें बहुत ज़्यादा गुण हो, चरित्रवान भी कहते हैं। इसका अपोजिट होता है विक्ट, जिसको हम हिंदी में दुष्ट कहते हैं, विक्ट। मॉर्टल, मॉर्टल होता है नश्वर, यानी एक लाइन कही जाती है मैन is mortal. तुमने पहले वाली पोएम में भी पढ़ी होगी, मैन is mortal या लाइफ is mortal, जो भी चीज़ें हैं। मॉर्टल का मतलब होता है नश्वर, और नश्वर आसानी से समझें तो वो चीज़ें जो समय के साथ ख़त्म हो जाएं, जिनकी डेथ हो जाए, उनको हम कहते हैं हिंदी में नश्वर और इंग्लिश में मॉर्टल। इसका अपोजिट होता है इमॉर्टल। इमॉर्टल का मतलब अमर, कहते हैं ना आत्मा अमर है, तो वो होता है अमर, यानी जो समय के साथ ख़त्म ना हो, एज it is रहे। लास्ट जो वर्ड है वो है सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन का मतलब अभिवादन, सत्कार, सम्मान, और इंसल्ट का मतलब बेइज्जती करना, अपमान करना। तो ये थे चैप्टर फर्स्ट के antonyms. उम्मीद है आपको समझ में भी आए होंगे, याद भी हो गए होंगे। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि और भी वीडियोस आप तक पहुंच जाएं।